हे नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आसाम के dibrugarh डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर dibrugarh के बारे में बात करने जा रहे हैं। dibrugarh जिसे इंडिया की टी सिटी भी कहा जाता है और आज dibrugarh ईस्टर्न इंडिया की एक बहुत ही मेजर सिटी है और एक इमर्जिंग सिटी भी बन चुकी है। dibrugarh को नॉर्थ ईस्ट इंडिया का इंडस्ट्रियल हब भी कहा जाता है, तो ऐसी सिटी के बारे में हमें ज़रूर जानना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में dibrugarh के बारे में तो बात करेंगे ही, साथ ही साथ में आज हम dibrugarh के हिस्ट्री को भी देखेंगे, डेमोग्राफी को भी जानेंगे। यहाँ पर कई सारी ऐसी जगहें भी हैं जिनके बारे में हमें जानना चाहिए और अगर हम dibrugarh में या फिर कभी भी dibrugarh डिस्ट्रिक्ट में हम विज़िट करते हैं तो इन जगहों पर भी हमें विज़िट करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इन शॉर्ट आज के इस वीडियो में हम डिटेल में dibrugarh के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों dibrugarh जो कि आसाम के dibrugarh डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर है, इसे ना ही सिर्फ आसाम की टी सिटी बल्कि पूरे इंडिया की टी सिटी कहा जाता है, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है। dibrugarh आज ईस्टर्न इंडिया की एक बहुत ही मेजर और इमर्जिंग सिटी बन चुकी है और इस सिटी को नॉर्थ ईस्ट इंडिया का इंडस्ट्रियल हब भी कहा जाता है। dibrugarh अपर आसाम में लोकेटेड है और dibrugarh की जो बाउंड्रीज़ है वो तिनसुकिया, शिवसागर, धेमाजी और नॉर्थ ईस्ट के राज्य अरुणाचल प्रदेश के साथ में लगती है। dibrugarh tea production के लिए जाना जाता है और यही एक रीज़न है जिसके वजह से dibrugarh को इंडिया की टी सिटी कहा जाता है। टी के बाद यहाँ की जो एक मेजर इंडस्ट्री है वो है ऑयल इंडस्ट्री। dibrugarh आज आसाम की एक एमर्जिंग और मेजर सिटी है और यही एक रीज़न है जिसकी वजह से dibrugarh को नॉर्थ ईस्ट का इंडस्ट्रियल और कम्युनिकेशन हब भी कहा जाता है। dibrugarh का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो काफ़ी अच्छा है और dibrugarh city भी बहुत ही अच्छी है, जिसके वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट भी आते हैं। तो दोस्तों dibrugarh के बारे में जानने के बाद अब हम ये देखेंगे कि ये जो वर्ड है dibrugarh, इसका ओरिजिन कहाँ से होता है और dibrugarh की हिस्ट्री क्या है। तो दोस्तों ये जो वर्ड है dibrugarh, ये कैसे आया है, इसका ओरिजिन कैसे हुआ है, इसको लेकर अलग-अलग हिस्टोरियंस का अलग-अलग कहना है। कुछ हिस्टोरियंस का ऐसा ये मानना है कि ये जो वर्ड है dibrugarh, ये डेराइव होता है डिबारू मुख से, जो कि एक एनकैम्पमेंट था अहोम्स का during the Ahom Sutiya war. वहीं कुछ हिस्टोरियंस का ये कहना है कि ये जो वर्ड है डिब्रू, ये इवॉल्व होता है डिवारू रिवर से या फिर from the Bodo Kachari word Dibru, जिसका मतलब होता है ब्लिस्टर और गढ़ का मतलब होता है फोर्ट। आसाम में ब्रिटिश रूल के दौरान dibrugarh का जो रोल था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उस समय dibrugarh ने अपर आसाम के एडमिनिस्ट्रेटिव और कॉमर्शियल सेंटर के तौर पर एक्ट किया था। ब्रिटिश रूल के दौरान dibrugarh Tinsukia डिस्ट्रिक्ट का पार्ट हुआ करता था, पर फिर बाद में dibrugarh को एक अलग डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया और 1971 में dibrugarh डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर dibrugarh बना।
तो दोस्तों, डिब्रूगढ़ के हिस्ट्री और ओरिजिन को देखने के बाद और इस सिटी को जानने के बाद अब हम यहाँ के डेमोग्राफी को देखेंगे। तो 2011 के सेंसस के हिसाब से dibrugarh city का जो पॉपुलेशन है वो है अराउंड 1,54,000 का, जिसमें मेल्स कॉन्स्टिट्यूट करते हैं 54% ऑफ the population और फीमेल्स कॉन्स्टिट्यूट करती है अराउंड 46% ऑफ the population. और dibrugarh city का जो सेक्स रेशियो है वो है अराउंड 961 फीमेल्स पर थाउजेंड ऑफ मेल्स। और यहाँ की जो एवरेज लिटरेसी रेट है वो है अराउंड 89.5% की, जो कि हमारे नेशनल एवरेज लिटरेसी रेट से काफ़ी ज़्यादा है। वहीं अगर हम ओवरऑल dibrugarh डिस्ट्रिक्ट के डेमोग्राफी के बारे में बात करें तो यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो 2011 के सेंसस के हिसाब से है 13.26 लाख की और यहाँ की जो एवरेज लिटरेसी रेट है वो है 76% की, जिसमें मेल लिटरेसी है 82.82% की और फीमेल लिटरेसी है अराउंड 69% की। तो अब हम ये देखेंगे कि पूरे dibrugarh डिस्ट्रिक्ट में या फिर उसके आसपास के जगहों में कौन-कौन सी ऐसी प्लेसेस है जहाँ पर विजिट किया जा सकता है। पहला है Dehing Patkai wildlife sanctuary. Dehing Patkai Assam का इकलौता रेन फॉरेस्ट है। यहाँ पर हमें कई सारी बर्ड स्पीशीज़, मैमल्स के स्पीशीज़, बटरफ्लाइज के स्पीशीज़ और रेप्टाइल्स के स्पीशीज़ देखने को मिलते हैं। दूसरा है जॉयपुर रेन फॉरेस्ट, जिसे ग्रीन पैराडाइज भी कहा जाता है। ये एक ऐसी जगह है जो कि अपने बायोडाइवर्सिटी की वजह से हर साल कई सारे टूरिस्ट को अट्रैक्ट करती है। फिर आता है नामफाके विलेज। अगर हम कभी dibrugarh विजिट कर रहे हैं तो हम इस विलेज को कभी भी मिस नहीं कर सकते हैं। ये सिटी से तकरीबन 37 किलोमीटर की दूरी में स्थित है। यहाँ पर ज़्यादातर लोग बुद्धिज़्म के फॉलोअर्स हैं और यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री है जो कि लोगों को अट्रैक्ट करती है और इसे मेडिटेशन सेंटर भी कहा जाता है। फिर आता है नाहरकटिया। इसे टी टाउन भी कहा जाता है। नाहरकटिया आज एक ऐसा टाउन बन चुका है जो कि एक पॉपुलर पिकनिक स्पॉट के तौर पर dibrugarh डिस्ट्रिक्ट में एमर्ज हो रहा है। फिर आता है राधा कृष्ण टेम्पल। ये टेम्पल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिंदू श्राइन है जो कि अपने यूनिक आर्किटेक्चरल डिज़ाइन की वजह से कई सारे लोगों को अट्रैक्ट करता है। फिर आता है श्री जगन्नाथ टेम्पल। ये टेम्पल dibrugarh में लोकेटेड है, जिसे जगन्नाथ टेम्पल जो कि पुरी में है उसका रेप्लिका भी कहा जाता है। ये एक बहुत ही हिस्टोरिकल टेम्पल है जिसे इन द ईयर 700 एडी में बनाया गया था। उसके बाद आता है बरबरुआ मैदान। dibrugarh में बाकी जितनी भी जगहें हैं उन सभी जगहों की ये जगह एक एक्सेप्शन है। ये जगह dibrugarh city से तकरीबन 14 किलोमीटर की दूरी में सिचुएटेड है और ये जगह इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि ये एक ग्रेवयार्ड है हमारे अहोम डायनेस्टी के दो हाई रैंक ऑफिशियल्स के। दिनजॉय सत्र। दिनजॉय सत्र एक ऐसी जगह है जहाँ पर जाकर हम आसामीज कल्चर के बारे में जान सकते हैं।
फिर आता है देहिंग नामती सत्र। ये जगह अपने कामनेस के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और इस जगह में हमें अहोम डायनेस्टी से जुड़े या अहोम किंगडम से जुड़े कई सारे कल्चरल सिग्निफिकेंस देखने को मिलेंगे। और एट लास्ट आता है जोकाई बोटानिकल गार्डन। यहाँ पर हमें कई सारे फ्लोरा और फौना से जुड़े स्पेसीज देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट को अट्रैक्ट करते हैं। दोस्तों, ये थी कुछ जगहें जहाँ पर आपको विज़िट ज़रूर करना चाहिए, पर अगर मुझसे कोई जगह छूट गई हो तो आप वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से डिब्रूगढ़ के बारे में डिटेल में जानने को मिल चुका होगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।